नमस्कार दोस्तों अ, मैं संचिता भट्टाचार्य आपका स्वागत करती हूँ बहुत ही एक रोचक कार्यक्रम में जिसका नाम है कंपनी स्टाइल पेंटिंग। ये है एक बहुत ही सुंदर मार्केट सीन है, आपके सामने आप दिखाई दे रहा है। मार्केट सीन जो है कंपनी शैली में, ये मार्केट सीन जो है इसमें आप देखिए डेवलपमेंट का भी एक नमूना है ये एग्जाम्पल में। जैसे औरतें सामान बेच रही है और औरतें ही जाके वो खरीद रही है। और ये जो पेंटिंग में जो फोरग्राउंड और बैकग्राउंड को कितनी सुंदर तरीके से डिवाइड किया है। पहला नंबर में फोरग्राउंड में आप देखिए जरा, इसमें कितनी सारे मसाले, दाल, चावल कितनी खूबसूरत तरीके से वो दिखाया गया है। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमें ये सारी चीज़ें आती है। सो ये कला में भारत में जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी का एक दृश्य पेश किया गया है, आपको दिखाया अभी हमने तो थोड़ी देर पहले ही। सो ये एक बहुत ही अच्छा पेंटिंग शैली है जो कंपनी पेंटिंग में मीटिंग विथ इंडियंस, ये और ये इंडियन मिनिएचर पेंटिंग है जो वाटर कलर में बनाया है। एक चीज़ बहुत ही अच्छी तरह से समझ लीजिए फ्रेंड्स, जैसे वाटर कलर में कुछ भी चीज़ें अगर बनाएंगे और ये बहुत ही सुंदर तरीके से बनाएंगे, ये एक आर्टिस्टिक स्किल होता है उनका। कोई भी चीज़ें हम अगर वाटर कलर से बनाए, वाटर कलर बहुत ट्रांसपेरेंट होती है फर्स्ट। सेकंड थिंग होता है, ये जो वाटर कलर को जब हम उसको स्प्रेड करते हैं, स्प्रेड करने का जो तरीका होती है बहुत सुंदर होती है। ये जो ये जो महल बैकग्राउंड में जो एक महल टाइप का जो बनाया या उनकी जो ऑफिस बनाया, जो भी चीज़ें अब इसमें दिखाई दे रहा है, ये जो बनाए हैं पीछे, इसमें देखिए ब्लैक ब्लैक कलर दिखाया गया है। जो तीन खांचे या चार खांचे दिखाया है उनमें ब्लैक, जहाँ पे हम कह सकते हैं कि वहाँ से हो सकता है कि वो कॉरिडोर टाइप बनाया है अंदर से। इसमें एक चीज़ है कि ये जो ब्लैक दिखाने का जो स्टाइल है, इससे क्या पता लग रहा है, ये अंदर महल है और बाहर की तरफ जो दिखाया उन्होंने, जहाँ पे बाहर में ओपन एरिया में बैठे हैं, वहाँ पे बिल्कुल क्लियर सनलाइट आ रही है और सनलाइट में ये दिखाया जा रहा है, मतलब कलर से ही उन्होंने पूरी तरह से कवर किया है। और अंग्रेजों ने, ब्रिटिश लोग वो कुर्सी जिस टेबल पे बैठे हैं वो उसके साथ जो इंडियंस भी है, इंडियंस का एक चीज़ देखिए ज़रा, उनकी पोशाक से और वेस्टर्न की वेस्टर्न के जो लोग बैठे हैं, वेस्टर्न पर्सन की ड्रेस से पूरी तरह से डिफरेंट है। पूरी तरह से पता लग रहा है कि ये इंडियंस है, ये वेस्टर्न है। और एक पेंटिंग है, बहुत ही अच्छा पेंटिंग है, a group of artisans, group of Kashmiri artisans. Group of Kashmiri artisan के बारे में हम बात करें तो इस समय की चित्रकला के बहुत ही कम उदाहरण में से नमूने प्राप्त हुए। चित्रकारों के द्वारा में भी अधिक पता नहीं चला। इस प्राप्त चित्र में उल्लेखित चित्र कागज पर जल रंग द्वारा बनाए गए हैं। ज़्यादातर वो जल रंग से ही बता बनाते हैं। और इस चित्र में कई पुरुषें और महिलाएं तथा बच्चे का भी आकृति का एक सुंदर संयोजन है। चित्रित पुरुष कश्मीरी कारीगर ने जो शाल पर कढ़ाई कर रहे हैं और महिलाएं इन कारीगरों का शायद प्रशंसा कर रही है। जो इस चित्र में है पर्सपेक्टिव पश्चिमी रीति के अनुसार बनाया गया है और पोशाकों में हल्के रंग के प्रयोग हुआ है। चित्रकार ने पेंटिंग में कम छाया का प्रयोग किया है, लेकिन मॉडलिंग स्टिपलिंग माध्यम के माध्यम से बार-बार की गई है। ज़्यादातर उन्होंने जल रंग से ही बनाया है। और दूसरी बात यह है कि कश्मीरी आर्टिशन जो है नॉर्मली वो शाल शॉल पे ही वो अपना काम करते हैं और ये सुंदर तरीके से अपना चप्पल उतार के अपना जगह पे बैठे, सारी चीज़ें इसमें दिखाई दे रहा है। ये बहुत ही अच्छा एक एंड इम्पॉर्टेंट और खूबसूरत पेंटिंग का नमूना है, एग्जाम्पल है कंपनी स्टाइल में। तो चलिए आइए देखते हैं दूसरा दृश्य। ये है एक East India Company official and servants. ये जो पेंटिंग है ये सारे कंपनी पेंटिंग में एक चीज़ें बहुत ही अच्छी तरह से आप लोग देखो क्या है इसमें, बहुत लाइट कलर से और मोस्टली वाटर कलर से ये जो पेंटिंग किया है, सारे पेंटिंग में बहुत सुंदर तरीके से और बहुत ही सुंदर हारमोनी इसमें मेंटेन किया गया है। ये बीच में जो ऑफिशियल बैठे हैं और सर्वेंट जो जो सर्वेंट इधर तो पास में खड़े हैं, उससे पता लग रहा है कि कौन सर्वेंट है कौन ऑफिशियल है। दूसरा पेंटिंग है इंद्रद्युम्न। जैसे इंद्रद्युम्न एक गाड़ी में बैठे, उनके सिर सर पर एक सुनहरा मुकुट दिखाया गया है और एक अलंकृत गाड़ी के पीछे जो एक घुटने को उठाकर बैठा है जिसे लटक लटकन और सीने से सजाया गया है। जो पेंटिंग को इस तरह से सजाते थे और घुटनों से जिस तरह से उठाकर बैठा के जिस तरह से वो दिखाते थे, वो सारी चीज़ें इसमें दिखाया गया है। वो अपने दाहिने हाथ में मोतियों को एक स्ट्रिंग रखता है और अपने बाएँ हाथ को गाड़ी के पिछले हिस्से पर टिकाता है। ये सारी चीज़ें आपको पेंटिंग से ही पता लगा है। उन्होंने गुलाबी रंग की धोती पहनी है और गले में फूलों की माला है। उसके पीछे एक परिचारक की सवारी होती है जो उसके सर पर एक छाता रखती है। ये पेंटिंग में ही, पेंटिंग का ही विवरण है। पेंटिंग को जिस तरह से डिस्क्राइब किया है ये वही है। और गाड़ी को, गाड़ी दो काले घोड़े द्वारा खींची जाती है। दो काले घोड़े सामने हैं और एक चालक गाड़ी के सपट पर बैठा है और लगाम और चाबुक रखता है, क्योंकि घोड़े को चलाने के लिए ये सारी चीज़ें ज़रूरत होती है। दोनों परिचारक आकृतियों को ताज पहनाया है और धोती और शॉल पहनाया है। इंद्रद्युम्न को सहयोगियों से बड़ा दिखाया गया है। पेंटिंग में दूर दूर तक पहाड़ी को दिखाया गया है। आपने देखा है पेंटिंग में हमेशा कंपनी पेंटिंग में एक फोरग्राउंड बैकग्राउंड का बहुत विशेष रूप से ध्यान देते थे आर्टिस्टों ने। तो दूर दूर तक पहाड़ी वो दिखाते थे, क्योंकि रास्ते से जब जाते थे वो पहाड़ी इलाका से जाते थे। कंपनी पेंटिंग का बहुत ही सुंदर, मतलब हमेशा उसको पेंटिंग को सजाने का पूरी तरह से कोशिश करते थे आर्टिस्ट ने। पेंटिंग में चित्रित टिप्पणियाँ कुछ हिंदू साहित्य के अनुसार इंद्रद्युम्न को हाथी या रूप धारण करने का सांप के बाद और एक मगरमच्छ द्वारा हमला करने किए जाने के बाद विष्णु द्वारा बचाया गया था। एक बार जब विष्णु ने उसे मगरमच्छी के बचाया तो सांप टूट गया और इंद्रद्युम्न अपने सामान्य रूप में लौट आया। चलो ये पेंटिंग को देखो, ये कॉमन इंडियन नाइट जार ये आपके सामने है और ये मीडियम है opaque and water colour on painting. कलाकार ने विस्तार पर विशेष ध्यान दिया है और प्रत्येक पंख को व्यक्तिगत रूप से प्रस्तुत किया है और पैरों पर रेखाओं को चिन्हित किया है, जबकि पंछी को एक परिप्रेक्ष्य परिदृश्य में पृष्ठभूमि में छोटी पेड़ों का पेड़ों के साथ पूरी पूरा किया गया है। छोटे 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 पेड़ दिखाया है चारों तरफ। यह पेंटिंग क्लाउड मार्टिन, नवाब आसफ अल दौला और लखनऊ में ईस्ट इंडिया कंपनी के सेवा में एक फ्रांसीसी व्यक्ति ने के लिए बनाए गए एल्बम में प्राप्त हुई। ये बहुत ही अच्छा एक पेंटिंग है, ब्लैक स्ट्रोक इन लैंडस्केप। अच्छा, इस पेंटिंग के बारे में हम थोड़ी देर पहले आपको बताए थे कि ब्लैक स्ट्रोक के बारे में ऐसे बहुत सारे पेंटिंग का एक्सपेरिमेंट उस समय पे किया गया था। इस पंछी की विशिष्ट सफ़ेद गर्दन के पंख, बैगनी धारीदार और लाल रंग की चोंच इसी उन्हीं गर्दन वाले सारस के रूप में पहचाना, पहचानते हैं। तो ये जो बैगनी कलर को जो दिया है, इसमें कितनी सुंदर तरीके से बैगनी कलर दिया है, कैसे दिया है, जिससे हमें पता ही नहीं लग रहा कि कलर का कितनी सारे इसमें प्रयोग किया है। लेकिन ज़्यादातर इसमें ब्लैक एंड वाइट का ही उन्होंने यूज़ किया है और ब्लैक को भी क्लियर ब्लैक नहीं, इसमें उसको कलर मिक्सिंग से बनाया है। तो ये सारी चीज़ें हमें इसमें दिखाई दे रहा है। दाई और घूमने वाला जलकुंड नदी के उन इलाकों है जहां ऐसे पंछी आमतौर पर पाए जाते हैं, लेकिन जिस विशेष फैशन में परिदृश्य को दर्शाया गया है वो पंछी चित्र के बड़े सेट की एक विशिष्ट विशेषता प्रतीत होता है, जिसमें यह काम था। इस सेट में एक बार 600 से अधिक पेंटिंग शामिल हो हो सकती है और संरक्षण का श्रेय क्लाउड मार्टिन को दिया गया है, जिन्होंने 1775 और 1800 के बीच लखनऊ में नवाब आसफ उद्दौला के शस्त्रागार की अधिकांश के रूप में कार्य किया था। ये बर्ड का चित्र है। ये जो बर्ड का चित्र है आपको दिखाई दे रहा है, ये बहुत ही सुंदर तरीके से जल रंग से ये दिखाई दे रहा है। पंछी के इस सुंदर चित्र को काजली शाही तकनीकी से बनाया गया है। इसे पेंसिल द्वारा रेखांकन ना करके स्वाही कलम या काली स्याही द्वारा सीधे कागज पर अंकित किया गया है। पंछी के भाव को चित्रकार ने बहुत सुंदर रूप से दर्शाया है। पंछी के बारीक अंकन को एक बहुत ही सुंदर रूप में अलंकृत किया गया है। इस चित्र के लिए नेपाल से कागज आयात होता था, परंतु बाद में विदेशी कागज का प्रयोग होने लगा। तो ये जो कंपनी शैली में ये जो पेंटिंग है, ये बहुत ही सुंदर पेंटिंग है। आपके ट्वेल्थ की पेंटिंग बुक में भी ये पेंटिंग रखा गया है। और इस पेंटिंग का एक खूबी है कि पीछे से जो पेड़ पौधे दिखाया है, इतना हल्का तरह तरीके से दिखाया है। मेन फोकस पेन पंछी को किया है। आ, जो बर्ड है, बर्ड को पीछे से और सामने से अगर बैकग्राउंड और फोरग्राउंड हम अगर देखें तो बहुत ही सुंदर बैलेंसिंग इसमें है। ये भी एक बहुत सुंदर पेंटिंग है, बर्ड का ही पेंटिंग है जो हमें स्वाही शाही से मतलब इंक से बनाया है। और ये काजल शाही black ink in in the in a technique, ये इसका जो टेक्निक बहुत ही ब्लैक इंक से बनाया है एंड ब्रश से किया है, पेंसिल ड्राइंग इसमें नहीं किया है, बिना पेंसिल ड्राइंग से सीधे सीधे ब्रश में इसको कलर किया है। और फेदर्स को एकदम माइन्यूटली डिपिक्ट किया है इस पंछी में। पंछी का जो फेदर का कलर किया है एकदम माइन्यूटली अलग अलग तरीके से हमें कलर पहचान में आ रहा है। और यूरोपियन मशीन मेड पेपर से यूज़ किया है और पेपर हमेशा इन लोग बहुत ही अच्छा पेपर का यूज़ करते थे और जो जो कलर यूज़ करते थे वो भी बहुत ही अच्छा एंड महंगा कलर जो जिससे कहा जाता है कि पेंटिंग जब भी वो बनवाते थे कंपनी शैली में सारे पेंटिंग बहुत ही सुंदर होता है और बहुत ही महंगा होती है क्योंकि पेपर्स क्वालिटी बहुत अच्छा होता है, कलर क्वालिटी बहुत अच्छा होता है और कलर यूज़ भी बहुत अच्छा होता है और अच्छे अच्छे आर्टिस्ट से ये बनाते थे। और जिसकी वजह से वो जो डाल पे बैठे हैं पंछी है, जो जिस तरह से पता लग रहा है हमें कि एक डाल दिखाया है और दूर दूर तक वो वो फॉरेस्ट दिखाया है, उससे पता लग रहा है कि पेंटिंग को कितना सुंदर तरीके से उन्होंने दर्शाए हैं। अभी हमारे पास समय यहीं पे समाप्त होता है, हम आज्ञा लेते हैं। नमस्कार।